दोस्तों AI आ चुका है, AI टेक्नोलॉजी सब कुछ बदलती जा रही है। हम सब सोचते हैं, हम लोगों को डर आ गया है कि यार मेरी नौकरी तो नहीं चली जाएगी, मेरी इनकम तो नहीं चली जाएगी, यार सब कुछ तो AI कर रहा है, अब कैसे होगा। मगर आज हम ऐसे पांच स्किल्स के बारे में बात करने जा रहे हैं, वो पांच स्किल्स जो आप सीख लिया आपने अगर, ठीक है, तो अगले दस साल तक आपको कोई AI रिप्लेस नहीं कर सकता। आपकी जॉब पूरी तरह सिक्योर है, आपका करियर पूरी तरह सिक्योर है। तो दोस्तों आप भी सोच रहे होंगे यार ऐसे कौन से पांच स्किल्स आ गए जिन पे AI का कोई असर ही नहीं आएगा, AI इनको रिप्लेस ही नहीं कर सकता, मतलब इतने पावरफुल स्किल्स कौन से हैं। तो दोस्तों एक एक करके समझाऊंगा, पूरे वीडियो को एंड तक अच्छे से देखना। और उससे पहले आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट बता देता हूं कि अगर आप अपने बिजनेस को Digital Marketing के थ्रू वर्ल्ड वाइड पहुंचाना चाहते हैं, उसको दुगना तिगना करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। या अगर आप लाइव Digital Marketing और artificial intelligence, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग जैसी चीज़ें लाइव कोर्स में सीखना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये नंबर हमने दिया हुआ है आपको, इस नंबर के ऊपर आप WhatsApp करें, Call करें, हमारे लोग आपको कांटेक्ट करेंगे। अब दोस्तों बात कर रहे हैं हम पांच स्किल्स के बारे में, एक एक करके अच्छे से समझना। अपनी इनकम को तो बढ़ाओगे ही बढ़ाओगे और अपने इंडस्ट्री के अंदर इररिप्लेसेबल बन जाओगे। आपको कोई रिप्लेस नहीं कर पाएगा, ना AI, ना आपका कोई टीममेट, सीनियर, जूनियर, कोई नहीं। चलिए पहले स्किल के बारे में जानते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग। कहोगे अरे ये कोई स्किल है क्या? दोस्तों यही वो स्किल्स हैं जिसको AI नहीं रिप्लेस कर सकता, क्योंकि ये हमारे दिमाग के स्किल्स हैं और अभी तक ऐसा कोई AI नहीं आया जो इंसान के दिमाग को पछाड़ सके। क्यों? क्योंकि हम AI बना रहे हैं, हमने रोबोट्स बनाया, रोबोट्स ने हमें नहीं बनाया, ठीक है। तो जो हमारे पास पावर है क्रिटिकल थिंकिंग की, हो सकता है आने वाले दस पंद्रह साल तक वो इन रोबोट्स के पास या इन टेक्नोलॉजी के पास ना आए, ठीक है। तो अब हम जानेंगे कि कैसे हम अपनी स्किल को सीख सकते हैं। सबसे पहले तो सीख सकते हैं या और शार्पन कर सकते हैं। हो सकता है आप में से कोई ऑलरेडी, अ, अच्छे खासी उनकी थॉट प्रोसेस हो, अच्छा खासा वो क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स में माहिर हो, बट और शार्पन तो करी जा सकती है। और कई लोग जिस पे ध्यान ही नहीं देते, जिनको पता ही नहीं था, तो वो अब इसको शुरू कर दें। और इसको करने के बाद फायदे क्या हैं वो भी बताता हूँ। सबसे पहले सीखोगे कैसे, शार्पन कैसे करोगे। तो दोस्तों आपको ना प्रॉब्लम्स कहते हैं ना, वो ओखली में सर डालना पड़ेगा या पेन लेना पड़ेगा, स्ट्रगल करनी पड़ेगी, तभी आप ये कर पाओगे। क्यों? अब जैसे कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो आप एक्टिविटीज़ के अंदर हर तरीके की एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, फिजिकल एक्टिविटीज़ भी हो सकती हैं, वो आप कह सकते हो वीडियो गेम भी हो सकती है। क्यों? वीडियो गेम में भी तो हमें चैलेंजेस लेने पड़ते हैं ना, ना दिमाग चलता है, ठीक है। उसके अलावा पजल्स हो गई। आप में से कितने लोगों ने पिछले पाँच साल दस साल के अंदर कभी कोई पजल गेम सॉल्व करा होगा? बहुत सारे लोगों ने तो सोचा होगा यार कहीं स्कूल टाइम में करा होगा, अब तो ज़माने हो गए, कभी किया ही नहीं। जंग लगता जा रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर कुछ ऐसी क्रिटिकल एक्सरसाइजेज होती हैं, ठीक है, मैथमेटिकल एक्सरसाइजेज होती हैं, बहुत सारी गेम्स हैं। अगर आपके पास चाहे एंड्रॉयड है चाहे आईओएस है, कुछ भी है आपके पास, ठीक है, इच्छा शक्ति होनी चाहिए। सिर्फ अगर आप पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट दिन के अपने दिमाग को शार्पन करने के लिए, जिससे लॉन्ग टर्म में हमारी याददाश्त बनी रहे, हमारा दिमाग सुपर तेज रहे, दूसरे से ज़्यादा तेज रहे, उनसे ज़्यादा अच्छा सोच पाए, उनसे ज़्यादा अच्छी प्रॉब्लम सॉल्व कर पाए, उसका थॉट प्रोसेस बेटर बने, उसके लिए दिन के पंद्रह मिनट तो दे सकते हो यार। वो तो आपके हाथ में पैसे भी नहीं लग रहे। सबसे अच्छी बात क्या है, उसके लिए कोई महंगा कोर्स नहीं करना, कोई लाख रुपए नहीं देने, पचास हज़ार रुपये नहीं देने, दो लाख नहीं देने, पंद्रह मिनट देने, दे दोगे, ठीक है। अब अब आपके पास एंड्रॉयड का फ़ोन है या आईओएस का फ़ोन है, वहाँ पर ऐप में चले जाना। जब ऐप में जाओगे तो वहाँ पर पजल गेम्स डाल दो, वीडियो गेम्स डाल दो, साथ में वहाँ पर क्या डालना है, न्यूमेरिकल एक्सरसाइजेस डाल दो, ठीक है, मैथमेटिकल एक्सरसाइजेस डाल दो। भाई सब ऐसी ऐसी गेम्स निकल के आएंगे ना, दिमाग हिला देंगी। मेरी पर्सनल सलाह क्या है मैं आपको बताता हूँ। कुछ पजल्स वाली तो कर ही लो, जहाँ पर अलग ही लेवल पे मतलब पजल सॉल्व करने के अलग अलग डिफरेंट वेज होते हैं और आपको मज़ा आएगा। दस मिनट वो खेल लो, खेल लो, मैं सही कह रहा हूँ, खेल लो। और दस मिनट या पाँच मिनट नंबर वाली कुछ मैथ्स वाली शुरू कर लो, ठीक है। जैसे कि होता है ना कि आ, मतलब नंबर याद रखना, जैसे हमारे सामने तीन नंबर आए सेवन नाइन थ्री, अच्छा देखे याद हो गए। अब नंबर आए सेवन नाइन थ्री नाइन फोर, अच्छा पाँच नंबर, तो दिमाग देखता है कि वो बताता है कि ये नंबर आपको उसने दिखाया, आपने कितने सेकंड में उसको देखा और बाद में आपने उसको लिखा, तो कितने डिजिट तक, जैसे जैसे वो डिजिट बढ़ते जाएंगे आप कितना लंबा नंबर याद कर पा रहे हो, कितने कॉम्प्लेक्स नंबर याद कर पा रहे हो। एक चीज़ और, एक चीज़ और होती है कि वो डेली रूटीन में आप कर सकते हो। मान लो आप जो अपना जैसे पूजा करते हो तो पूजा आप इस तरीके से हाथ से करते हो, ठीक है, या कोई बुक उठा रहे हो, कोई चीज़ दांत मार रहे हो, जब ब्रश की बात करते हैं, ठीक है, हम ब्रश कर रहे हैं तो ब्रश हम सीधे हाथ से करते हैं या कोई उल्टे हाथ से करता है, तो जो उल्टे हाथ से करता है वो सीधा यूज़ करना शुरू कर दे, जो सीधे हाथ से करता है उल्टा हाथ यूज़ करना है। मतलब हमारे दिमाग को एक नया काम मिल गया, अब उसको सीखने में लग गया, मतलब ब्रेन को एक्सरसाइज मिल गई। या दो काम एक समय पे करो, दो काम एक समय पे करो, तो दिमाग और पावरफुल बन रहा है कि भाई वो दो काम एक समय पे कर पा रहा है। तो ये सारी एक्सरसाइजेज हैं।
एक महीने करके देख लो तो पता लग जाएगा कितनी इंप्रूवमेंट आ रही है। तीन महीने करके देख लेना, फिर पता लग जाएगा। और एक साल अगर लगातार कर लिया ना, दस साल तो छोड़ो, बीस साल भी आपको रिप्लेस नहीं कर पाएगा अगर एक साल कर लिया। दिमाग सुपरमैन का दिमाग हो जाएगा आपका। अब दोस्तों हम बात करते हैं बेनिफिट्स की। भैया फायदे, जो फायदे मैंने बताए वो तो हैं ही, मगर यहाँ पर आपकी ना जो डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज हैं नेक्स्ट लेवल चली जाएंगी। यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं वो इम्प्रूव हो जाएंगी। सेल्फ कॉन्फिडेंस तो ऐसा बूस्ट होगा कि भाई मैं ही हूं सब कुछ। Collaborate on projects that require, ऐसे प्रोजेक्ट्स के संग कोलैबोरेट करो जहां पर आपको एनालिसिस, इस तरीके की जो स्किल्स हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का मौका मिले। Because दोस्तों हर कोई प्रॉब्लम से दूर भागता है और हर किसी को एक ऐसा बंदा चाहिए जो प्रॉब्लम्स लेकर ना आए, उनके सॉल्यूशंस लेकर आए। आप किसी कॉर्पोरेट में चले जाओ, वहां के जो सीनियर टॉप मोस्ट बैठे हैं, कोई बिजनेसमैन है, कोई क्लाइंट है, उनको प्रॉब्लम बताने वाले लोग नहीं चाहिए, उनको प्रॉब्लम बताने के साथ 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 में सॉल्यूशन भी लेकर आए ना, वो वाले लोग चाहिए। तो ये सब कर हो जाएगा अगर आपको जो मैंने बात बताई है वो करनी शुरू कर दी। जो काम कर रहे हो उसमें भी माहिर बन जाओगे, जॉब हो, फ्रीलांसिंग हो, बिजनेस हो, कुछ भी हो, आप फाड़ दोगे। दोस्तों अब जिस सेकंड स्किल पे हम जा रहे हैं ना, उसका कोई मोल नहीं है, ठीक है, वो पैसे से नहीं होती। अब आप सोच रहे हो कि क्या, अगर आपके दिमाग में आ रहा है मैं किस सेकंड स्किल के बारे में बात करने जा रहा हूं, तो पहले कमेंट सेक्शन में लिख दो, फटाफट लिख दो, फटाफट लिखो कि वो सेकंड स्किल कौन सी है, गेस गेस करो, ठीक है। अब हम बात करें क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी दोस्तों पैसे लगते हैं क्या? चलो कोई चीज़ खरीदनी है पैसे लगता है, ठीक है। क्रिएटिविटी से तो मतलब बड़े से बड़ी चीज़ें जी-, जीती जा सकती हैं। बिजनेस के अंदर क्रिएटिविटी चाहिए, फ्रीलांसिंग के अंदर क्रिएटिविटी चाहिए, जॉब के अंदर क्रिएटिविटी चाहिए। किसको नहीं चाहिए क्रिएटिव माइंड्स? और जैसे जो मैंने पहली वाली, जो मैंने आपको पहली वाली जो स्किल बताई है ना, वो भी कहीं ना कहीं अगर उसमें आप अपने दिमाग को शार्प करोगे ना, तो यहाँ पर क्रिएटिविटी तो और अपने आप ही और इनहेंस होगी। अब यहाँ पर है क्या दोस्तों, practice creative thinking through art, art work में आओ, राइटिंग, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस, अब आर्ट वर्क में आ जाओ। चलो हम में से कितने लोग हैं स्कूल में तो हमने साइंस की किताबें में बहुत ड्राइंग बनाई है, ठीक है, बहुत पेंटिंग करी है। आप में से कितने लोगों ने कितने टाइम पहले कोई ड्राइंग करी थी, कोई आर्ट बनाई थी? हमें तो ऐसे बच्चे करते हैं ड्राइंग, ठीक है, मगर अरे यार फिर बढ़िया टाइम पास है, ठीक है, जो आपको कुछ सिखाता है, ठीक है। आर्ट मतलब एक ऐसी चीज़ है जो आपको ज़िंदा रखती है। उसके अलावा राइटिंग, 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 राइटिंग जब करोगे चीज़ें ज़्यादा याद रहने लग जाएंगी, खुद ही क्रिएटिविटी निकल निकल के आएगी, बिकॉज आप रिपीटेड सेम थोड़ा ना लिखते रहोगे, कुछ नया लिखोगे। तो राइटिंग के तो अनेक फ़ायदे हैं, बताने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? इसके इतने फ़ायदे हैं कि बताने का कोई फ़ायदा नहीं है, और आप खुद ही अपने आसपास वीडियो हर जगह राइटिंग के फ़ायदे सुनते आ रहे होगे। अब ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस, दोस्तों दिमाग, दिमाग को यूज़ करो, ठीक है, मतलब फोकस, अ, आपका बढ़ाती है ब्रेनस्टॉर्मिंग वगैरह। तो ये इन सब चीज़ों को अगर आप करोगे, अपना कुछ टाइम दिन का लगाओगे, तो आप ना क्रिएटिविटी के अंदर, अ, अच्छे होते जाओगे, और जितने आप क्रिएटिव होते जाओगे आपकी वैल्यू बढ़ती जाएगी। अब वैल्यू ज़रूर, अब देखो, देखो हज़ारों लाखों लोग हैं, इवन करोड़ों हैं, जो फोटोशॉप का सॉफ्टवेयर जिनको चलाना आता है, इलस्ट्रेटर चलाना आता है, किसी को कोरल ड्रॉ चलाना आता है, ठीक है, किसी को कोई टूल चलाना आता है, ठीक है। आजकल तो AI टूल्स आ गए, तो मिड जर्नी जैसे जिसका कोर्स भी हमारे चैनल के अंदर है, ठीक है, AI टूल्स का। तो अब मिड जर्नी का ही चलो AI ले लो। अब मान लो एक हज़ार लोग हैं जिन्होंने मिड जर्नी का कोर्स हमारे चैनल से फ्री में कर लिया, मगर क्या आउटपुट जो वो निकाल के देगा, ठीक है, वो हर कोई लेकर आ पाएगा? नहीं। चाहे अब मैंने आपको फोटोशॉप का सॉफ्टवेयर दे दिया, एक और बंदे को दे दिया, ज़रूरी है कि दोनों के डिज़ाइन सेम होंगे? नहीं। एक का हो सकता है बिल्कुल बेसिक डिज़ाइन हो और एक का ऐसा डिज़ाइन हो कि हम तो सोच के भाई क्या बनाया है तूने, हम तो सोच भी नहीं सकते कि ऐसा कुछ बन सकता था। तो that is what creativity is. Printing, on demand printing का बिजनेस करोड़ों रुपए आपको कमा के दे सकता है अगर आप क्रिएटिव हो। ऐसे हजारों बिजनेस हैं, आर्ट पेंटिंग आपकी इतने करोड़ों रुपए लाखों रुपए की बिकती हैं, आपकी हजारों की बिक जाएंगी। इट्सी जैसी वेबसाइट्स हैं, दूसरी और वेबसाइट्स हैं जहाँ पर पेंटिंग बिकती है, दबा के बिकती है भाई, ठीक है। और हर चीज़ में क्रिएटिविटी होती है। आप ये बात तो हम क्या करें, अब इसके फायदे समझो। देखो, unleash innovation, stand out in industries that value originality, experiment with new ideas outside your comfort zone. अब यहाँ पर ये आपको इनोवेशन की तरफ लेके जाता है। एप्पल क्या है? क्रिएटिविटी है। आपको क्या लगता है एप्पल का जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का बजट है वो कितना होता होगा? उससे ज़्यादा होता है गूगल का, सैमसंग का। इन कंपनियों के बजट जो रिसर्च डेवलपमेंट में खर्च होते हैं एप्पल से बहुत ज़्यादा होते हैं, आपको पता है, क्योंकि ये लोग ना नई चीज़, न्यू इन्वेंशंस में बिलीव करते हैं और वो लेकर आते हैं न्यू प्रोडक्ट्स। एप्पल को हमेशा देखना, एप्पल ने पहला कंप्यूटर नहीं बनाया था, वो आईबीएम ने बनाया था। डिस्प्ले कंप्यूटर जेरोक्स ने बनाया था, एप्पल ने नहीं बनाया था। और मगर जब एप्पल लेकर आया तो उसने उन प्रोडक्ट को क्रिएटिविटी, यूजर एक्सपीरियंस, पूरी ब्रेनस्टॉर्मिंग, ठीक है, उस हिसाब से बनाया, उसमें इतने इनोवेशंस करे, उसको इतना बेहतर बनाया। वो इनोवेशंस में, चीज़ों को बेहतर करने में, यूज़र एक्सपीरियंस में बिलीव करता है। ऐसा थोड़ा ना कि पहला फ़ोन एप्पल ने बनाया था, वो तो मोटोरोला ने बनाया था, मगर एप्पल जब लेकर आया तो उसने क्या तबाही मचाई हुई है। तो यहाँ पर क्रिएटिविटी की पावर समझ रहे हो, हर फील्ड में, हर फील्ड में झुक जाएगी दुनिया आपके आगे अगर आप अपने जो भी काम कर रहे हो उसके अंदर क्रिएटिविटी ले आओ। बट क्रिएटिविटी से पहले क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर दिन के 15-20 मिनट दे देना, जैसे मैंने बताया था। अब बात करते हैं हम तीसरे इररिप्लेसेबल, मतलब AI उसको बदल नहीं सकता उस स्किल को, ठीक है। और वो अगर आप में आ गई ना, आप लोगों के चहीते बन जाओगे, चहीते बन जाओगे। अच्छा, ये बात बोलने से आपके दिमाग में कुछ आ रहा है मैं किस स्किल की बात करने जा रहा हूँ? अगर आ रहा है कमेंट सेक्शन में अभी लिखो, अभी लिखो कौन से तीसरे स्किल की मैं बात करने जा रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर देखो आप, मैं इमोशनल इंटेलिजेंस की बात कर रहा हूँ, समझ में आया? हो सकता है आप में से कई लोगों ने सही जवाब दे दिया होगा। Emotional intelligence, develop empathy by actively listening and understanding others perspectives. समझाता हूँ दोस्तों, आप चाहे जॉब करते हैं तो आपके कुलीग्स होते हैं, बिजनेस मैनेजर्स होते हैं, ठीक है, बॉसेज होते हैं, या आप मान लो एक कंपनी के ओनर हो, बॉस हो, या आप फ्रीलांसर हो, कुछ भी हो, वहाँ पर आपको सामने वाले की बात को समझना पड़ेगा, वो क्या चाहता है, उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। हर बार अपनी बात मनवाना, अपने हिसाब से चीज़ों को देखना, ठीक है, तो वो चलता नहीं है। उससे आप कभी टीम लीड नहीं कर सकते, सिंक नहीं हो सकते, ठीक है, टीम में एडजस्ट नहीं हो सकते। सामने देखो, स्पेशली इंडिया के अंदर मैं बात कर रहा हूँ आपको, स्पेशली इंडिया, वैसे तो पूरे वर्ल्ड में चीज़ काम करती है, स्पेशली इंडिया। इंडिया में ना मैक्सिमम सेल जो होती है ना, प्रोडक्ट बाद में देखा जाता है, सबसे पहले जो उसको बेच रहा होता है, ठीक है, वो क्यों, क्या फर्क होता है, प्रोडक्ट तो वही होता है, बट एक बंदा सेल लेकर आ रहा है करोड़ों रुपए की, एक बंदा लेकर आ रहा है कुछ हजारों रुपए की, प्रोडक्ट वही है। तो वहां पर इमोशनल इंटेलिजेंस जैसी स्किल्स काम आती हैं। पता है आपको कितनी इंपॉर्टेंट है टीम वर्क। अगर आपको बड़ी टीमें मैनेज करनी है तो ये काम आएगा, ठीक है, आपको किसी से काम निकलवाना है तो ये काम आएगा, ठीक है, किसी से काम लेना है तो ये काम आएगा। तो यहाँ पर आपको सबको साथ लेके चलना है, सबके पर्सपेक्टिव समझने हैं, थॉट प्रोसेस समझने हैं और उनको ध्यान में रखते हुए आपको जेल होना है।
अब यहाँ पर ये सीखने के बाद जब आप ये सब चीज़ें सीखोगे, करोगे, अब ये होता क्या है ना, इस ये ऐसी नहीं सीखी जाती, कोई चीज़ नहीं है इसके लिए। इसके लिए आप कुछ वीडियोस सुन सकते हो, ऑडियो बुक सुन सकते हो, इसके ऊपर किताबें पढ़ सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं ह्यूमन साइकोलॉजी भी तो आ गई ना, ठीक है। लोगों को समझना कोई कम मजाक की बात है क्या, ठीक है। एक एक लीडर करोड़ों लोगों को संभाल के बैठा हुआ है, मजाक थोड़ा ना है। तो यहाँ पर इस चीज़ के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़े बुक्स, ऑडियो बुक्स हो गई, ठीक है, इधर उधर से ज्ञान आपको समझना पड़ेगा। सबसे पहले अपने आप को इम्प्रूव करना पड़ेगा। मैं, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ही हूँ सिर्फ, ठीक है, वो हटाना पड़ेगा। हम, हमारा, हम सब, ये लाना पड़ेगा, ठीक है। ईगोइस्टिक नहीं होना, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको ना रिएक्ट नहीं करना, आपको रिस्पॉन्स करना है। रिएक्ट क्या है, उसने मेरे को डांटा तो मैं उसको कुछ उल्टा बोल दूंगा, यार तूने मुझे डांटा कैसे, पेल दूंगा, ठीक है। नहीं, डांटा समझो ना, ठीक है, आप शांत रह लो उस टाइम, फिर उस बात का रिस्पॉन्स दो। अगर आप सही हो तो उस हिसाब से दो, अगर आप गलत हो तो उस हिसाब से दो। ज़रूरी तो नहीं आप सही होगे, गलत भी हो सकते हो। तो अब ये अगर आप में डेवलप हो गई तो फिर आप क्या करोगे, आपको फ़ायदे क्या होंगे। यहाँ पर इम्प्रूव्ड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स, जो आपके आसपास के लोग हैं उनके संग, चाहे घर के हैं, बाहर के हैं, कंपनी के हैं, क्लाइंट हैं, कुछ भी हैं, उनके संग आपके जो रिलेशनशिप्स हैं वो हो जाएंगे बहुत स्ट्रॉन्ग। इफेक्टिव लीडरशिप स्किल्स, ये आपके अंदर एक लीडरशिप स्किल्स की क्वालिटी पैदा करता है। आप देखते हो हमारी गलियों के, सॉरी गली कह रहा हूँ, मोहल्लों के, सोसाइटीज़ के आर डब्ल्यू ए होते हैं, उसके अंदर जिस इंसान में सबसे ज़्यादा ये होगी ना, भले ही कुछ लोग होते हैं, एक, एक आर डब्ल्यू एस हो प्रेसिडेंट, जहाँ पर चाहे स्कूल का यूनियन हो, कॉलेज का हो, वहाँ पर क्या होता है, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, और दो चार मेन लोग होते हैं। मगर कई बार बंदा प्रेसिडेंट के पास नहीं जा रहा होता, जो उन चार पांच लोगों में कोई एक पर्सन होता है उसके पास ही सब जा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें ये स्किल होती है। हर किसी को उससे बात करने में एक अपनापन सा लगता है कि यार सही बात कर रहा है, सही बंदा है, समझ रहा है, है? तो वो उसको वहाँ पर पॉपुलर करती हैं। अब वो कंपनी हो, आर डब्ल्यू हो, कोई भी हो, या वो नेता हो, पॉलिटिशियन हो, ठीक है। कई बार एक जो इंस्पेक्टर होता है, एस एच ओ होता है या ए सी पी होता है, ठीक है, वो बड़ा पॉपुलर होता है, दूसरे नहीं होते। तो ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं? यहाँ से आती हैं, ठीक है। ये आपके अंदर लीडरशिप पैदा करता है। उसके अलावा practice self awareness to be better, आप, आप अपने आप को और ज़्यादा बेहतर जानना शुरू करते हो, ठीक है, क्योंकि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की ही राह है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर अंडरस्टैंड पर्सनल इमोशंस, तो अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, उनको समझना आपको आ जाता है, तो ये आपको एक बेहतर इंसान बनाने में मदद करता है, ठीक है। अब बेहतर इंसान हमेशा अपने किसी भी लाइन में होगा, वो लीड करता है। अब बात करेंगे हम फोर्थ स्किल के बारे में जिसको AI नहीं बदल सकता, ठीक है। आइए देखते हैं। कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशन, स्किलों का स्किल, महा स्किल, स्किल्स का बाप अगर हम बात करें तो है वो कम्युनिकेशन। दोस्तों देखो, जो जितना बेहतर कम्युनिकेटर होगा वो उतना ही बड़ा लीडर बन सकता है, उसको उतनी ज़्यादा सक्सेस मिल सकती है। एक्टर हो तो कम्युनिकेशन चाहिए, सेल्समैन हो कम्युनिकेशन चाहिए, नेता हो लाइक मोदी जी जैसे, कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन के बेसिस पे देखो फॉरेन रिलेशन सब कुछ कैसे उन्होंने बांध लिया है, ठीक है। और किसी भी फील्ड में भाई आपको अपने दोस्त से प्यार भरे रिलेशंस बनाने हैं, आपको अपनी गर्लफ्रेंड को मतलब पसंद, जो उस लड़की को पसंद करते हो उसको आपको इम्प्रेस करना है, कम्युनिकेशन चाहिए, ठीक है। आपको किसी से लड़ाई भी करनी है ना, उसके भी वैसा कम्युनिकेशन चाहिए। तो कहानी चाहिए भाई, कहानी चाहिए। आपको ऐड चलाने कम्युनिकेशन चाहिए, तो एसईओ करना है तब भी चाहिए, ब्लॉग लिखना है तब भी चाहिए। अरे कम्युनिकेशन कहानी चाहिए, कम्युनिकेशन के बिना तो इंसान ही नहीं है। तो अग, अब जिस बंदे का जितना बेहतर कम्युनिकेशन होगा वो उतना ही ज़्यादा ग्रो कर सकता है। अब कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशन का मतलब क्या है कि कम्युनिकेशन तो हर कोई कर लेता है, मगर कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को भी जो आसानी से सरल भाषा में सामने वाले तक पहुंचा दे, उसके दिमाग में बिठा दे, ठीक है, वही है असली कम्युनिकेटर। कम शब्दों में इफेक्टिव बात जो सीधा यहाँ लगे या यहाँ लगे, कहीं तो लगे ना, यहाँ लग रही ना यहाँ लग रही, तो मतलब ऊपर से जा रही है वो तो। तो इसलिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कम्युनिकेशन को आपको बनाना है स्ट्रॉन्ग, ठीक है। और ये ऐसे नहीं कि ये जन्मजात होती है कि ये तो इनमें बचपन से ही था ना, हर चीज़ डेवलप करी जा सकती है, सीखी जा सकती है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अब उसके लिए करना पड़ेगा आपको पब्लिक स्पीकिंग करनी पड़ेगी। पब्लिक स्पीकिंग थोड़ा ना, अब मैं वो बात थोड़ा ना कर रहा हूँ कि आप सीधा नेता बन जाओ और सीधा बस पब्लिक स्पीकिंग शुरू कर लो, नो। आप अपने स्कूल में अगर हो तो स्कूल में पब्लिक स्पीकिंग शुरू कर सकते हो, आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर ग्रुप डिस्कशंस कर सकते हो, आप आ, आ, कोई सेमिनार हैं, इवेंट्स हैं, आपकी कोई सोसाइटी है, कोई आर डब्ल्यू है, कुछ भी है, वहाँ पर आप अपना पार्टिसिपेशन कर सकते हो पब्लिक के बीच में। कम्युनिकेशन, सबसे पहले बात तो नॉर्मल कम्युनिकेशन शुरू करो। बहुत सारे लोग बात ही नहीं करते, कम्युनिकेट ही नहीं करते, अपने अपने में रह जाते हैं, ठीक है। कम्युनिकेशन शुरू होती है कम्युनिकेशन शुरू करने से।
शुरुआत करने से शुरू होती है। अब जब वो शुरू कर दिया आपने लोगों के बीच में बोलना, बात करना, तो अपने आप ही कॉन्फिडेंस आने लगता है और आपको पता ही नहीं लगेगा कब आप बिल्कुल नहीं बोलते थे और कब एक टाइम सबसे ज़्यादा अच्छा आप ही बोलते हो। बोलते बोलते नहीं, सिर्फ बोलते नहीं हो, अच्छा, ठीक है। एक होता है बकवास करना और एक होता है अच्छा बोलना, ठीक है। राइटिंग, राइटिंग एक ऐसी चीज़ है जो आपको नए शब्द देती है, नए आइडियाज़ देती है, ठीक है। और जितने नए शब्द आपके शब्दकोश में आएंगे उतना ज़्यादा आप अच्छा बोलोगे। अब एक्टिव लिसनिंग, अब सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, बड़ा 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 नहीं करना, सिर्फ सामने वाले की भी सुननी है। तो सबसे अच्छा वही बोल पाएगा, मान लो जो दस लोगों की अच्छे से सुन लेगा, जो लिसनर बहुत अच्छा होगा, उसने दस लोगों की सुन ली, तुझे जो बोलना है बोल, तुझे जो बोलना है, वो बीच में नहीं बोल रहा, शांत बैठा है। मगर जब उसने सबकी सुन ली और वो सेंसिबल बात करना उसको आता है, फिर जब वो बोलता है ना, वो सबकी तरह बहुत नहीं बोलता, वो चाहे चार शब्द बोले, चार लाइनें बोले, वो दुनिया सुनती है। तो इस तरीके से आप अपने कम्युनिकेशन को और बेहतर कर सकते हो। और यहाँ पर हम लेकर आते हैं बेनिफिट क्या होते हैं। नेविगेट कॉम्प्लेक्स कन्वर्सेशंस, ऑब्वियसली आप जो कॉम्प्लेक्स बातें हैं उनको आसानी से समझा पाते हो। Excel in team work, team work मतलब टीम वर्क कंपनी का भी हो सकता है, क्लाइंट के संग भी हो सकता है, आपकी खुद की टीम में हो सकता है, एम्प्लॉयज में हो सकता है, कहीं पर भी आप एक अच्छे टीम वर्कर बन जाते हो और दुनिया को पसंद करने लग जाती है। उसके बाद master the art of conveying complex ideas in a simpler manner. जैसे अभी एक एग्जाम्पल है, शार्क टैंक के अंदर कोई बंदा आया था, उसका आइडिया कैसा भी हो मगर वो समझा ही नहीं पा रहा था। कभी वो फाइनेंस की बात कर रहा है, कभी वो टेक्नोलॉजी की बात कर रहा है, कभी ऑपरेशंस की बात कर रहा है। अब जब जो सामने जजेस बैठे हैं, आपके आपके पास दस पंद्रह मिनट होते हैं कि आप सामने वाले को अपनी बात से कन्विंस कर पाओ, और आपको, आप अच्छे इफेक्टिव कम्युनिकेटर ही नहीं हो, आपको यही नहीं पता पहले क्या बोलना है, बाद में क्या बोलना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, और क्या बोलना है तो कितना बोलना है। ठीक है, लग रहा है मैं भी ज़्यादा बोल रहा हूँ क्या? नहीं, ठीक है, तो आपको आएगा मज़ा। तो दोस्तों यहाँ पर जिस दिन आप ये बन गए इफेक्टिव कम्युनिकेटर, तो आपकी तरक्की कोई नहीं रोक सकता। AI क्या, AI का बाप भी आपको रिप्लेस नहीं कर सकता। अब दोस्तों जिस फिफ्थ और लास्ट स्किल के बारे में हम बात करने वाले हैं, अब क्योंकि वो लास्ट है, ठीक है, तो अब अगर आप लोगों को आइडिया है कि वो क्या हो सकती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ठीक है। वेट कर रहा हूँ, लिखिए लिखिए अगर आपको लगता है। जो सही गेस करेगा सबके कमेंट्स में पढ़ूंगा, उनके जवाब भी दूंगा, ठीक है। अब दोस्तों लास्ट जो स्किल है वो स्किल एक्चुअल में हम, मतलब जो ह्यूमंस है ना, हम जो हम इतना आगे ग्रो हुए, दूसरों से बेहतर बने, उसने बड़ा हम हमारी सोसाइटी को ग्रो करने में हेल्प करी है, ठीक है। इंसान को एक बेहतर इंसान बनाने में उसने बड़ा हेल्प करा है। उसको हम बोलते हैं एडेप्टेबिलिटी। सिचुएशन, लोगों, एनवायरनमेंट, हर चीज़ के हिसाब से अपने आप को ढालना, बदलना, ठीक है।
अब लर्न, एम्ब्रेस चेंज विलिंगली, अपने आप को सुधारने की, चेंज करने की जो इच्छा है, ठीक है, वो हर किसी में नहीं होती। हर कोई जैसा है, मैं तो ऐसा ही हूँ, मैं जैसा हूँ मेरे को वैसे एक्सेप्ट करो, ठीक है। तो हम इसी के अंदर रह जाते हैं। मैक्सिमम लोगों का यही है, मैं तो ऐसा हूँ, मैं तो ऐसे खाऊंगा, मैं तो ऐसे ही चलूंगा, मैं तो ऐसी बात करूंगा, रहना तो रहे, नहीं रहना तो मत रहे। इससे घर के भी रिलेशंस नहीं बन पाते, मियाँ बीवी के बीच में भी नहीं बन पाते और बाहर के भी नहीं बन पाते। वो तो करना पड़ेगा आपको। दूसरा है express yourself to diverse experience. जब तक आप एडेप्ट नहीं करोगे तब तक आप अलग-अलग एक्सपीरियंसेस को, लोगों के, एनवायरनमेंट के, अलग-अलग जगहों के, अलग-अलग कल्चरों को आप समझ ही नहीं पाओगे, आप मज़ा ही नहीं ले पाओगे इस दुनिया का। बिकॉज अपने आप में रहने वाला बंदा अपने आप में रह के एक दिन चला जाता है, मगर जो दुनिया के संग जेल करता है, नए कल्चर्स के संग करता है, नई चीज़ों के लिए अडेप्ट करता है सही तरीके से, वो ज़्यादा बेहतर लाइफ को जी पाता है, ज़्यादा खुश रह पाता है। अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं? थ्राइव इन डायनेमिक एनवायरनमेंट्स, मतलब अलग-अलग तरीके के एनवायरनमेंट्स। मान लो आप एक कंपनी में जॉब करते हो, ठीक है, या आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हो, अब आपकी जो पोस्टिंग है हर छः महीने एक साल में अलग-अलग जगहों पे हो जा रही है। कभी केरल के अंदर हो गई, कभी कश्मीर के अंदर हो गई, कभी गुजरात के अंदर हो गई, कभी कहीं हो गई। अब वो बंदा जिसके अंदर ये है स्किल, उसको तो कोई रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है, वो कर लेगा कैसे भी। अब आप कहीं जॉब कर रहे हो, ठीक है, अभी वहाँ वो जॉब ही ऐसी है कि वहाँ पर आपके या बॉसेस चेंज हो रहे हैं, मैनेजर चेंज हो रहे हैं, टीममेट चेंज हो रहे हैं, कुछ ना कुछ बदलता जा रहा है, मगर आप एक ऐसे बंदे हो जिसको कोई नहीं रिप्लेस कर पा रहा। क्यों? क्योंकि आप सबके संग अडेप्ट कर पा रहे हो, एडजस्ट कर पा रहे हो, सब आपको पसंद कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको लगता है AI कर लेगा, चलो कर भी लेगा तो शायद अगले 20-25 साल या उससे ज़्यादा लग जाए। AI तो AI है भाई, भगवान थोड़ा ना है, ठीक है। भगवान ने जो हमें दिया है और ह्यूमन, असली ह्यूमन जब तक इंसान बनाएगा तो शायद आप हम तो यहाँ नहीं रहेंगे, ठीक है, जब तक असली ह्यूमन हम बना पाए, ठीक है। तो ये चीज़ें दोस्तों, ये भगवान ने, ये प्रिंसिपल मतलब ब्रह्मांड के नियम है, प्रिंसिपल्स हैं, लॉ ऑफ नेचर है ये सब चीज़ें। Remain relevant in evolving industries, ठीक है। तो ये ज़्यादा जो भी नई नई इंडस्ट्रीज आ रही हैं, ठीक है, नए नए जो चेंजेस आ रहे हैं, इनमें आप इनको ईजिली एक्सेप्ट कर पाओगे। अब बहुत सारे लोग हैं, AI तो आ गया है, समझना ही नहीं चाहते AI को। अब हम AI का कोर्स लेकर आ गए हैं, हम AI की नई सीरीज लेकर आ गए हैं, वो इसके लिए थोड़ा ना लेकर आ गए हैं, डरा थोड़ा ना रहे हैं कि भाई नौकरी चली जाएंगी सीख लो ना। अगर आप नई इंडस्ट्री को, नई टेक्नोलॉजी को अडेप्ट करोगे तो आपकी करंट जॉब, करंट फ्रीलांसिंग अगर आप करते हो या बिजनेस करते हो उसको बेटर करेगा। कुछ भी बिगाड़ने के लिए नहीं हो रहा है। बड़ी बड़ी कंपनियां पागल नहीं है कि आप लोगों की नौकरियां थोड़ी ना छीनेंगी, वो आपको और बेहतर तरीके, एक इंसान एक काम कर पा रहा था वो अब चार कर पाएगा, ठीक है। तो चीज़ें और बेहतर होंगी, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी आएगी, ज़्यादा टाइम बचेगा, ज़्यादा और कुछ प्रोडक्टिव हो पाएगा, ज़्यादा कमाइयाँ होंगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, समझ रहे हो। Cultivate a growth mindset to approach challenges with resilience. अब नए नए जो चैलेंजेस हैं, ठीक है, वो आप इजीली हैंडल कर पाओगे। आपका जो माइंडसेट है, जो आपकी अप्रोच है, वो पॉजिटिव होगी, सकारात्मक होगी, ठीक है, नेगेटिव नहीं होगी। तो ये एक्चुअल में ह्यूमंस को और बेहतर ह्यूमंस बनाने में ये स्किल मदद करती है। दोस्तों सबसे पहले बस ये बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर, सब बातें छोड़ो, कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इन पांच स्किल्स में से आप पांचों सीखना चाहते हो या आप किस में अच्छे हो, कौन सी आप जिस पे मेहनत करोगे, कौन सी ऐसी स्किल है जो आपको सबसे बढ़िया लगी और जिस पे आप अब से काम करने वाले हो। ऑडियो नहीं गया, कमेंट। दोस्तों इतनी मेहनत कर रहे हैं, प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you.